Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Conveyor Belt Transition Distance के बारे में, जिसे कि TransitionLength भी कहा जाता है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर क्या होता है Conveyor Belt Transition Distance, यानी कि Conveyor belt में जो transition distance होता है वो क्या होता है और उसको कैसे कैलकुलेट किया जाता है, ये भी हम इस वीडियो में जानेंगे और उसका क्या महत्व है ये भी जानेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि what is transition distance. तो देखिए, transition distance क्या होता है मैं आपको बहुत ही आसान लैंग्वेज में समझा समझाता हूँ, है ना। Conveyor belt के हेड पुल्ली या फिर टेल पुल्ली, जिसे कि टर्मिनल पुल्ली कहा जाता है, उसके सेंटर से लेकर के first full angle idler frame, है ना, first full angle idler frame का मतलब आपको आगे डायग्राम में क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे आप इतना जान लीजिए कि हेड पुल्ली या फिर टेल पुल्ली के सेंटर से लेकर के जो फुल, मतलब एक कैरिंग आइडलर फ्रेम है जो फुल ट्रफिंग एंगल में है, है ना, वहाँ से लेकर के वहाँ तक का डिस्टेंस जो कि यहाँ पर एल से डिनोट किया गया है, देखिए, है ना, उसे कहा जाता है ट्रांजिशनल डिस्टेंस। अब देखिए ये दो टाइप का होता है, पहला हो गया फुल ट्रफ ट्रांजिशनल डिस्टेंस और दूसरा होता है हाफ ट्रफ ट्रांजिशनल डिस्टेंस। तो जो फुल ट्रफ ट्रांजिशनल डिस्टेंस होता है वो टेल पुल्ली साइड में होता है, है ना, और जो हाफ ट्रफ ट्रांजिशनल डिस्टेंस होता है वो हेड पुल्ली साइड में होता है। दोनों का कैलकुलेशन थोड़ा सा अलग है, ठीक है। तो देखिए सब अब समझ लेते हैं इसका इंपॉर्टेंस क्या है। जैसा कि हम सभी जानते हैं, Conveyor belt में कैरिंग आइडलर फ्रेम्स का इस्तेमाल किया जाता है जो कि डिफरेंट ट्रफिंग एंगल पे रहते हैं ना, जिसकी वजह से इस टाइप का ट्रफ शेप मिलता है Conveyor belt को और ज़्यादा मटेरियल को कन्वे किया जा सकता है Conveyor belt के ऊपर और बिना स्पिलेज के बहुत ही अच्छे से कन्वे किया जाता है ना। ट्रफिंग एंगल तो आप जानते ही होंगे, ये जो कैरिंग आइडलर फ्रेम जो कॉर्नर कॉर्नर के होते हैं वो अपने हॉरिजॉन्टल से जो एंगल बनाता है उसे ही ट्रफिंग एंगल कहा जाता है। तो देखिए हेड पुल्ली और टेल पुल्ली के पास क्या होता है, Conveyor belt आपका ट्रफिंग शेप में है, लेकिन हेड पुल्ली और टेल पुल्ली के पास उसको क्या होना है, इस ट्रफिंग शेप से उसे फिर से स्ट्रेट हो जाना है, ठीक है। तो यानी क्या होगा वहां पर, वहां पर बेल्ट बैंड है और बैंड से फिर सीधा फ्लैट हो रहा है और उसी पोर्शन को क्या कहा जाता है, ट्रांजिशनल डिस्टेंस कहा जाता है। तो उस पोर्शन में क्या होता है, बेल्ट के ऊपर काफ़ी ज़्यादा टेंशन पड़ सकता है, लोड पड़ सकता है, बेल्ट जॉइंट ओपन हो सकता है टेंशन की वजह से और बेल्ट डैमेज भी हो सकता है। तो इस प्रोसेस को स्मूथली करने के लिए क्या किया जाता है, डिफरेंट कैरिंग आइडलर फ्रेम्स का सेट जो है डिफरेंट एंगल का उसे लगाया जाता है। जैसे कि यहाँ पर इमेज में आप देख सकते हैं, यहाँ पर देखिए जो ट्रफिंग एंगल है Conveyor Belt का वो 45 डिग्री का कैरिंग आइडलर फ्रेम यूज किया गया है, यानी कि Conveyor Belt में थ्रू आउट लेंथ 45 डिग्री के ही कैरिंग आइडलर फ्रेम्स लगे हुए हैं। लेकिन जहाँ पर आपका टर्मिनल पुल्ली है वहाँ पर Conveyor Belt को फ्लैट होना है, ट्रफ शेप से फ्लैट शेप में आना है, है ना। तो यहाँ पर देखिए रेड्यूस किया गया है फिर फ्रेम के एंगल को 45 डिग्री से फिर 35 डिग्री कर दिया गया है, उसके बाद फिर 20 डिग्री कर दिया गया है। तो इस तरह से स्टेप बाय स्टेप 45 डिग्री से आपका Conveyor Belt जो है वो 180, मतलब 45 डिग्री ट्रफिंग एंगल से फिर Conveyor Belt फ्लैट पोजीशन पे आ जा रहा है, है ना। तो इससे क्या हो रहा है, जो ये Conveyor Belt पर इस पोर्शन पर एक्स्ट्रा लोड नहीं लग रहा है और सेफली हो रहा है। तो ये जो डिस्टेंस है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये डिस्टेंस सही होना चाहिए। जितना ज़्यादा एंगल का आप ट्रफिंग एंगल लेंगे अपने Conveyor Belt में, उतना ही ये लेंथ बढ़ता जाएगा, ट्रांजिशनल डिस्टेंस, है ना, जिसे कि TransitionLength भी कहा जाता है। तो देखिए मैंने कहा था कि टर्मिनल पुल्ली के सेंटर से लेकर के first full angle carrying idler frame तक के डिस्टेंस को ही TransitionLength कहा जाता है ना। तो first full angle carrying idler frame कौन सा है, 45 डिग्री वाला। तो 45 डिग्री वाले कैरिंग आइडलर फ्रेम जो कि टर्मिनल पुल्ली के सबसे पास में है, वहाँ से लेकर के टर्मिनल पुल्ली के सेंटर तक, अब वो टर्मिनल पुल्ली टेल पुल्ली भी हो सकता है और हेड पुल्ली भी हो सकता है, वहाँ तक के डिस्टेंस को ही TransitionDistance कहा जाता है। और अब इसका Calculation देख लेते हैं। Calculation करने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी टेबल की। इस तरह के टेबल आपको नेट से आप डायरेक्ट डाउनलोड भी कर सकते हैं या फिर यहीं से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये फुल ट्रफ ट्रांजिशन टेबल है और टेल पुली साइड के Calculation में, TransitionDistance के Calculation में इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। देखिए मान लीजिए आपका Conveyor Belt का ट्रफिंग आइडलर जो है वो 45 डिग्री वाला है, ठीक है, 45 डिग्री पे है और आपके बेल्ट का रेटेड टेंशन जो है वो 60 टू 90 परसेंट है। मोस्टली 60 टू 90 परसेंट ही रेटेड टेंशन को लिया जाता है, ठीक है। तो आपका देखिए फैब्रिक बेल्ट है तो यहाँ पर फैक्टर कितना है, 3.2 टेबल में दिया हुआ है, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना है, ये जो फैक्टर रहेगा उसको सीधा आपके बेल्ट के विड्थ से आपको मल्टीप्लाई कर देना है और आपका TransitionDistance आ जाएगा। तो बेल्ट विड्थ हम मान लेते हैं 1 मीटर है, मल्टीप्लाई बाय 3.2 इज इक्वल टू कितना आ गया, 3.2 मीटर। तो आपका TransitionDistance हो गया टेल पुली साइड का 3.2 मीटर।
अब अगर आपका स्टील कॉर्ड बेल्ट है तो उसके लिए फैक्टर दिया हुआ है सेम कंडीशन में 6.4 है ना। तो 6.4 को आप 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो वहाँ पर Transition distance आ गया 6.4 मीटर। देखिए स्टील कॉर्ड बेल्ट काफ़ी ज़्यादा हार्ड होता है और इसलिए उसका Transition distance भी काफ़ी ज़्यादा आता है। फ्रेंड, इसी तरह से अगर आपको हेड पुली साइड का Calculation करना है तो ये हाफ ट्रफ ट्रांजिशन टेबल्स की मदद से आप कर सकते हैं। इसमें भी सेम वैसे ही वैल्यू दिया हुआ है जैसे हमने उस साइड का किया था, फुल ट्रफ ट्रांजिशन टेबल से जिस जैसे यूज़ किया था सेम वैसे ही आपको यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।